बॉल्मिला आज भले ही फिल्मों से दूर है लेकिन 90 और शुरुवाती 20 के दशक में उनका जादू लोगों के सिर्चड़ कर बोलता था 1983 में फिल्म मासूम से चाइल्ड आर्टिस के तोर पर उर्मिला ने एंट्री ली थी वहीं लीड अक्ट्रस बनकर वे पहली बार 1992 में फिल्म चमतकार में नज़र आए औरमिला को फिल में तो बहुत मिली लेकिन उन्हें सुपर हीट अक्टरेस बनाया राम को पाल वर्मा के फिल्म रंगीला ने 1995 में आये फिल्म रंगीला के लिए औरमिला को बेस्ट अक्टरेस का फिल्म पियर अवार्ड भी मिला था उन्होंने सत्य पिंजर जुदाई और कौन जैसी शानदार फिल्में बनाई 2014 में उनकी आखरे फिल्म अजुबाई थी पिछले साल उर्मिला ने इर्फान खान के फिल्म ब्लाक मेल में एक आइटम सॉंग से वापसे की थी हलाकि आइटम सॉंग कुछ खास कमाल नहीं कर सका राम गोपाल की कई बॉलिवूड डारेक्टर से बनती नहीं थी इसका उर्मिला को भी कोई फिल्म में लेना नहीं चाता था यही कारण था कि धीरे देने उन्हों फिल्म में मिलनी कम हो गई उर्मिला ने 2016 में कश्मीरी बिजनसमेन मौसिन अक्सर मीर से शादी कर ली यह शादी जबरदस सुर्खियों में थी सिल्य भी थी क्योंकि मौसिन उर्मिला से उमर में 10 साल चोटे हैं उर्मिला फिल्म इवेंट्स पर अक्सर पती मौसिन के साथ नजर आती है उर्मिला ने फिल्मों को गुडबाई कह दिया और लाइम लाइट से दूर अपनी पर्सनल लाइफ में व्यस्थ हो गई है हलांकि वो अपनी फिटनेस और फिगर को लेकर हमेशा एक्टिव और अवेर रहती है तापसी पुनु अब अपनी नए फिल्म मिशन मंगल को लेकर सुर्खियों में है अपने नए परजक्ट पर काम करना उन्होंने शुरू कर दिया है हाल ही में सोचल मीडिया पर तापसी पुनु ने मिशन मंगल वार फिल्म का हिस्ता होने की बात कही थी अब तापसी पुनु ने इस विशे में अपने लुक को शेर किया है इस फिल्म में अभी नेता अक्षे कुमार तापसी पुनु के साथ काम करते नज़र आएंगे मिशन मंगल के लुक को सोचल मीडिया पर शेर करते हुए तापसी ने लिखा खुबसुरत सफर का अंत हो गया करितिका अगरवाल के साथ मिशन मंगल की शूटिंग पूरी हो गई है फिल्म मिशन मंगल में अक्षे कुमार के साथ विद्या बालन, सुनाक्षी शिना, कृती कुलहारी, तापसी पुनु, शर्नम जोशी और नित्य मैनन मुख्य किरदारों में दिखेंगे अरवालकी के पड़क्शन में बन रही यह फिल्म महिला शुशक्तिकर्ण पर अधारित है यह भारत की पहली अंत्रिक्ष अधारित फिल्म मानी जा रही है इस फिल्म में मंगल यान मिशन में महिलाओं के योगदान को दिखाय जाएगा मिशन मंगलवार 15 अगस 2019 को रिलीस होगी